हेलो स्टूडेंट, क्लास सिक्स बच्चों, आज हम आपकी hindi ग्रामर में एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, जिसका नाम है शब्द रचना एवं शब्द व्यवस्था, ठीक है? तो बच्चों, शब्द रचना एवं शब्द व्यवस्था में सबसे पहले बात करते हैं कि शब्द किसे कहते हैं, शब्द होते क्या हैं? तो निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। किसे कहते हैं शब्द? निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वर्ण समूह को, यानी कि वर्णों का ऐसा समूह जो कि निश्चित अर्थ प्रकट करे, उसे क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं, ठीक है? आपको ये तो पता ही होगा वर्ण किसे कहते हैं, ये पता है सबको, ठीक है? तो नेक्स्ट है शब्द भेद के कितने आधार हैं? तो शब्द के भेदों का विवेचन मुख्यतः तीन आधारों पर किया, यानी शब्द भेद के मुख्यतः तीन आधार है। कौन कौन से? स्रोत के आधार पर, रचना के आधार पर और अर्थ के आधार पर, ठीक है? फिर है कि जो स्रोत के आधार पर जो किया गया है वो स्रोत, उद्गम या उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? तो स्रोत यानी उत्पत्ति के आधार पर शब्द के बच्चों चार भेद होते हैं। कौन कौन से? तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी यानी आगत, ठीक है? तो सबसे पहले बात आती है तत्सम शब्द कहते किसे हैं? तो संस्कृत भाषा के जो शब्द hindi भाषा में बिना परिवर्तन के ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं, यानी कि वो शब्द होते तो संस्कृत के ही हैं लेकिन वो hindi में प्रयुक्त किए जाते हैं। संस्कृत भाषा के जो शब्द हैं वो hindi में ऐसे ही ऐसे लिखे जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे हस्त, पुत्र, कर्म, विद्यार्थी, अग्नि, दृश्य आदि, ठीक है? नेक्स्ट है फिर आपका तत्सम हो गया। अब तद्भव किसे कहते हैं? तो संस्कृत भाषा के ऐसे शब्द जो कुछ रूप परिवर्तन के साथ hindi में प्रचलित होते हैं, यानी कि संस्कृत के वे शब्द जो रूप परिवर्तन के बाद hindi में चलते हैं, hindi में प्रचलित हैं, उन्हें तद्भव कहते हैं। जैसे आग, हाथ, रात आदि। यहाँ इन्होंने शब्दों के तत्सम और तद्भव बताए हैं कि जैसे अग्नि, अब उसका तत्सम अग्नि होता है, तद्भव आग है, ठीक है। क्षेत्र तत्सम शब्द है और उसका तद्भव होगा खेत, ठीक है। ऐसे हस्त जो है वो तत्सम है और उसका तद्भव होगा हाथ। ग्राम जो है वो तत्सम है और उसका तद्भव होगा गांव, ठीक है। तो तत्सम तद्भव समझ में आ गया। अब नेक्स्ट आपका देशज। देशज शब्दों से क्या अभिप्राय है, यानी देशज शब्द किसे कहते हैं? hindi भाषा में लोक भाषाओं के जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है जिनके स्रोत का पता नहीं चलता, उन्हें देशज शब्द यानी देसी भाषा के शब्द होते हैं आपके, जैसे गाड़ी, पगड़ी, पैसा, रोड़ा, गड़बड़, ठेस, ठेठ, ठसका आदि। ये शब्द जो होते हैं वो हमारी आम बोलचाली में प्रयुक्त होते हैं, वही देशज शब्द कहलाते हैं, ठीक है? और नेक्स्ट है फिर आपका आगत या विदेशज शब्द किसे कहते हैं? तो hindi भाषा में प्रयुक्त विदेशी भाषाओं के शब्दों को, यानी विदेशी भाषाओं के शब्द हैं वो आगत या विदेशी शब्द कहलाते हैं। उर्दू, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, पुर्तगाली, फ्रांसीसी आदि भाषाओं के शब्द hindi में आए हैं, जैसे अखबार, आदमी, ज़मीन, अपील, गार्ड, स्टेशन, अलमारी, साबुन, कुर्ता, कैंची, तोप आदि। ये क्या है? मतलब ये अन्य भाषाओं से hindi में आए हैं, वो क्या कहलाते हैं? विदेशी शब्द, ठीक है। अब हमने पढ़ा स्रोत के आधार पर। अब नेक्स्ट आपका है रचना के आधार पर कि रचना के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं। तो रचना के आधार पर बच्चों शब्द के तीन भेद होते हैं, मूल, यौगिक और योगरूढ़। मूल को क्या बोलते हैं? रूढ़ भी बोलते हैं, ठीक है। तो मूल अथवा रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो अपने आप में पूर्ण हो और दूसरे शब्दों के योग से न बने हों और तथा उनके खंड करने पर भी कोई अर्थ ना निकले, यानी जब उनके टुकड़े करें उन शब्दों के तो भी कोई अर्थ ना निकले, उनका एक ही अर्थ हो, चाहे खंड में हो चाहे बिना खंड के, एक ही अर्थ होना चाहिए और जो अपने आप में पूर्ण हो वो कहलाते हैं मूल अथवा रूढ़ शब्द। जैसे बल, लोटा। अगर हम लोटा को लो और टा अलग अलग कर दिया तो क्या इन शब्द का मीनिंग है? नहीं। तो लोटा का ही एक मीनिंग यानी मतलब बनता है, उसका एक अर्थ निकल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आपका यौगिक अथवा उत्पन्न शब्द किसे कहते हैं? मूल शब्दों के साथ कोई शब्द अथवा शब्दांश जोड़ देने से जो शब्द बनते हैं उन्हें यौगिक अथवा उत्पन्न शब्द कहते हैं। यानी मूल शब्द के साथ कोई और शब्द यानी शब्दांश जोड़ दिया जाए तो क्या बन जाते हैं? यौगिक शब्द बन जाते हैं, ठीक है। जैसे सेनापति, अब सेना मूल शब्द है, पति जो है वो अन्य शब्द है। अपमान यानी जो विषा, वो सॉरी, जो आपके उपसर्ग प्रत्यय वाले होते हैं वो भी यौगिक शब्द होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका योग रूढ़ शब्द। उदाहरण देकर समझाइए। जो शब्द यौगिक होते हुए भी किसी विशेष अर्थ के लिए रूढ़ हो गए हैं उन्हें योग रूढ़ शब्द कहते हैं। मतलब जो शब्द, मान लीजिए उस शब्द का एक अपना मीनिंग है जलज, ठीक है। अब जब वो क्या होता है कि उसका अपना तो एक मीनिंग है, अपना यौगिक शब्द का मीनिंग होते हुए भी किसी विशेष अर्थ के लिए रूढ़ हो जाते हैं, यानी कि विशेष अर्थ के लिए अलग हो जाते हैं, उन्हें योग रूढ़ शब्द के। जैसे जलज, अब जलज है, इसको अलग अलग करेंगे, जल प्लस में जय, इसका अर्थ होता है जल से उत्पन्न होता है, किंतु यह शब्द केवल कमल के रूढ़ हो गया है।
जलज का वैसे मतलब कमल होता है और जल से उत्पन्न, तो दो अर्थ निकल गए, ठीक है। जैसे पीताम्बर, पीला है अंबर जिसका, पीताम्बर का मतलब होता है पीत प्लस में अंबर, कि पीला है अंबर जिसका। लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, कौन है ये, किसके लिए प्रयुक्त होता है लंबोदर? गणेश के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका, हमने स्रोत के आधार पर पढ़ लिए, फिर हमने किसके आधार पर पढ़े? रचना के आधार पर पढ़े। अब हम किसके आधार पर पढ़ेंगे? प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं। तो प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? प्रयोग से पहले अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? अर्थ के आधार पर शब्द के भेद होते हैं सार्थक, निरर्थक, पर्यायवाची, विलोम, द्विरुक्त और युग्म, ध्वन्यात्मक, अनेकार्थी, वाक्यांश के लिए एक शब्द। ये सब क्या है? अर्थ के आधार पर। हमने इनमें से पर्यायवाची पढ़ चुके हैं, विलोम भी पढ़ चुके हैं, ध्वन्यात्मक शब्द भी पढ़ चुके हैं, अनेकार्थी पढ़ चुके हैं, वाक्यांश के लिए एक शब्द भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? तो प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? विकारी और अविकारी, ठीक है। विकारी शब्द जिन शब्दों के रूपों में लिंग, वचन, कारक तथा काल आदि के कारण परिवर्तन होता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं, यानी विकार उत्पन्न होता है। विकार का मतलब होता है परिवर्तन होता है, ठीक है। जैसे बच्चा, बच्चे, तो हम इसमें लिंग, वचन पढ़ चुके हैं, काल, कारक रह रहा है अभी हमारा, कारक हमने नहीं पढ़ा है, काल भी पढ़ चुके हैं। और अविकारी शब्द कौन से? जिन शब्दों के रूप में किसी भी कारण से कोई परिवर्तन नहीं होता है उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। जैसे यथा, कदा, आहा, कितना, ऐसा, ये शब्द का है, कैसे है, कोई अर्थ में कि कोई किसी भी लिंग वचन के कारण इनका परिवर्तन नहीं होता, ये शब्द एक जैसे ही रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है प्रयोग की दृष्टि से विकारी शब्दों के कितने भेद हैं? तो प्रयोग की दृष्टि से विकारी शब्दों के चार भेद हैं, कौन कौन से? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया। और हम इन चार टॉपिक्स को पढ़ चुके हैं, ठीक है। विकार प्रयोग की दृष्टि से कितने विकारी शब्दों के कितने भेद हैं? प्रयोग की दृष्टि से विकारी शब्दों के चार भेद हैं, हम चारों को पढ़ चुके हैं। प्रयोग की दृष्टि से अविकारी शब्दों के कितने भेद हैं? प्रयोग की दृष्टि से अविकारी शब्दों के चार भेद हैं, कौन कौन से? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक तथा विस्मयादि बोधक, ठीक है। आया समझ में? ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। अब आपको ये चैप्टर अपनी कॉपी में लिखना है और लर्न करना है, ठीक है बच्चों। Thank you बच्चों।